हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका gkmasterji में। आज हम डिस्कस करने वाले हैं भारतीय संविधान के महत्वपूर्ण अनुच्छेद और उससे जुड़े 50 प्लस मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में। इस वीडियो में हम एक एक अनुच्छेद को उठाएंगे और उसके साथ साथ जुड़े हुए जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं उनको साथ साथ कवर करते हुए चलेंगे, जिससे कि आपका अनुच्छेद का टॉपिक काफ़ी क्लियर हो जाएगा। ये अनुच्छेद से जुड़ा हुआ पहला पार्ट है, जल्दी ही मैं इसका दूसरा पार्ट भी लेके आने वाला हूँ। काफ़ी इंपॉर्टेंट ये वीडियो। शुरू करने से पहले प्लीज़ आप अपने चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। भारतीय संविधान के महत्वपूर्ण अनुच्छेद। देखिए, पहले संविधान के बारे में बात करें। किसी भी लोकतांत्रिक देश के लिए संविधान काफ़ी इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि वहाँ की व्यवस्था को बनाए रखने के लिए, वहाँ के लोगों के मौलिक अधिकारों की रक्षा करने के लिए और जो कानून व्यवस्था है उसे बनाए रखने के लिए संविधान की आवश्यकता महसूस होती है। जब संविधान का गठन हुआ था उस समय भारत के संविधान में 22 भाग, 8 अनुसूचियां और 395 अनुच्छेद है। जैसा कि हमें पता है कि भारत का संविधान दुनिया का सबसे बड़ा लिखित संविधान है। बाद में जैसे जैसे आवश्यकता हुई कुछ अनुच्छेदों को हटाया गया और कुछ अनुच्छेद को जोड़ा गया। अतः वर्तमान में 25 भाग, 12 अनुसूचियां और 450 से अधिक अनुच्छेद भारतीय संविधान में शामिल हुए। तो अब बात करते हैं भारतीय संविधान के पहले भाग के बारे में। तो भारतीय संविधान के पहले भाग में उल्लेख है संघ और उसके राज्य क्षेत्रों का, जो वर्णित है अनुच्छेद 1 से 4 के बीच में। अनुच्छेद 1 क्या कहता है? अनुच्छेद 1 उल्लेख करता है भारत क्या है, राज्यों का संघ है, यानी कि भारत राज्यों के समूह के बजाय क्या है, राज्यों का संघ है। काफी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में कई बार पूछा जाता है कि भारत क्या है, राज्यों का संघ है। देखिए, जो ये व्यवस्था है ये दो बातों की ओर संकेत करती है, एक है देश के नाम की ओर और दूसरी है राज पद्धति की ओर। आरंभ में हमारे देश के नाम को लेकर संविधान सभा के जो सदस्य हैं उनमें कोई मंतव्य नहीं। बाद में डिसाइड हुआ कि हमारे देश का नाम क्या होगा, तो कुछ सदस्यों ने कहा कि इसका प्राचीन नाम यानी कि भारत होगा, कुछ ने कहा कि इसका आधुनिक नाम यानी कि इंडिया होगा। अतः बाद में डिसाइड हुआ कि हमारे देश के दो नाम होंगे, भारत और इंडिया। अतः हमारे संविधान में हमारे देश के दो नाम हैं, इंडिया और भारत, याद कर लीजिए। दूसरी है जो संघ शब्द है वो बताता है कि भारत के जो राज्य हैं वो किसी समझौते के तहत हमारे देश में शामिल नहीं हुए हैं और जो हमारा संविधान है वो इन राज्यों को अलग होने का अधिकार इनको नहीं देता है। काफी इंपॉर्टेंट है ये। नेक्स्ट अनुच्छेद 2। अनुच्छेद 2 में उल्लेख मिलता है संघ में नए राज्यों के प्रवेश का और उसकी स्थापना का। ये अनुच्छेद संसद को शक्ति प्रदान करता है कि वो उचित समझे और देश हित में समझे तो नए राज्य को इस अनुच्छेद के तहत शामिल कर सकते। अब यह शब्द आया है नए राज्य, इसे जानना काफी जरूरी है, काफी इंपॉर्टेंट है। देखिए, नए राज्यों से तात्पर्य उन राज्यों से है जो भारत के नहीं हैं अपितु दूसरे देश के कब्जे में है और जो भारत में शामिल होना चाहते हैं। कुछ क्षेत्र जो बांग्लादेश में है या पाकिस्तान में, यदि वो भारत में शामिल होते हैं तो उनको हम अनुच्छेद 2 के तहत शामिल करेंगे। ये हमें याद करना है, यही इस अनुच्छेद या मूल है। नेक्स्ट, अनुच्छेद 3। अनुच्छेद 3 में उल्लेख मिलता है राज्यों के नाम का, क्षेत्र और निर्माण का। यह अनुच्छेद संसद को शक्ति प्रदान करता है कि वो किसी राज्य का नाम परिवर्तित कर सकता है। काफी इंपॉर्टेंट है। देखिए कि मद्रास का नाम तमिलनाडु किया गया, मैसूर का कर्नाटक किया गया और उड़ीसा का ओडिशा नाम किया गया है। तो वो नाम परिवर्तन होता है अनुच्छेद 3। देखिए, ये अनुच्छेद संसद को अधिकार देता है किसी क्षेत्र को घटा बढ़ा सकने का या किसी राज्य में से उसके क्षेत्र को अलग करके दो या दो से अधिक राज्यों को मिलाकर एक नए राज्य के निर्माण का। जैसे कि हमें पता है कि छत्तीसगढ़, झारखंड, उत्तराखंड या हाल ही में जो भारत का 29वां राज्य बना है तेलंगाना, आंध्र प्रदेश से अलग होकर, वो इसी अनुच्छेद के तहत बने हैं। तो अनुच्छेद 3 के तहत ये अधिकार संसद को दिए गए हैं। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इस अनुच्छेद से जुड़े, इनको देख लेते हैं। भारतीय संविधान कब पारित हुआ? तो ये 26 नवंबर 1949 को पारित हुआ। नेक्स्ट, भारतीय संविधान कब प्रभावी हुआ? तो यह 26 जनवरी 1950 का। काफी इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है। तो यहाँ शब्द है पारित और यहाँ है प्रभावी। प्रभावी हुआ था 26 जनवरी 1950 को। प्रभावी का मतलब है लागू होना। नेक्स्ट, नए राज्यों का निर्माण करने की शक्ति किसे प्राप्त है? तो वो है संसद को। नेक्स्ट, भारत का पहला राज्य जिसका नाम सबसे पहले परिवर्तित किया गया तो वह है संयुक्त प्रांत, जिसे वर्तमान में उत्तर प्रदेश के नाम से हम जानते हैं। 1950 में इसका नाम परिवर्तित किया गया था। नेक्स्ट, भारत का पहला राज्य जिसका गठन भाषा के आधार पर किया गया तो वह है आंध्र प्रदेश, जिसका गठन 1 अक्टूबर 1953 को किया गया है। नेक्स्ट, राज्य पुनर्गठन आयोग के अध्यक्ष थे तो वो थे फजल अली, और इस आयोग के जो सदस्य थे वो कौन थे? हृदयनाथ कुंजूर और के.एम. पन्निकर, ये दो सदस्य थे इसमें। नेक्स्ट, भाग नंबर 2 जिसमें उल्लेख मिलता है नागरिकता का, जो वर्णित है अनुच्छेद 5 से 11 के बीच में। अनुच्छेद 5 में उल्लेख मिलता है नागरिकता का। ये नागरिकता 26 जनवरी 1950 को जब संविधान लागू हुआ था उसका वर्णन करता। देखिए, एक व्यक्ति जो भारत का मूल निवासी है और 3 शर्तें पूरी करता है। कौन कौन सी 3 शर्तें हैं? उसका जन्म भारत में हुआ हो, या उसके माता पिता में से किसी एक का जन्म भारत में हुआ हो, या संविधान लागू होने से 5 वर्ष पूर्व भारत में रह रहा हो, ऐसे व्यक्ति को भारत का नागरिक समझा जाएगा। नेक्स्ट अनुच्छेद 9। अनुच्छेद 9 में उल्लेख हुआ है नागरिकता के त्याग का। देखिए, वह व्यक्ति भारत का नागरिक नहीं माना जाएगा जो स्वेच्छा से किसी अन्य देश की नागरिकता अपना लेता है। यानी कि भारत का नागरिक किसी अन्य देश की नागरिकता अपनाता है तो उसे भारत की नागरिकता का क्या करना पड़ेगा? त्याग। और यह शब्द आया है स्वेच्छा से, यदि वो स्वेच्छा से ऐसा करता है तो उसे त्यागना पड़ेगा। और वैसे भी भारत का कोई भी नागरिक दोहरी नागरिकता प्राप्त नहीं कर सकता है। नेक्स्ट अनुच्छेद 11 संसद को नागरिकता के अर्जन और समाप्ति का ये अधिकार देता है। देखिए, ये अनुच्छेद संसद को कानूनी अधिकार देता है नागरिकता के अर्जन और समाप्ति का और अन्य नियम बनाने का। यानी कि संसद को कानूनी अधिकार है नागरिकता के लिए कानून बनाने का, समाप्ति और उसे लागू करने। नेक्स्ट, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इस अनुच्छेद से जुड़े हुए। प्रथम नागरिकता अधिनियम कब लागू किया गया? तो प्रथम नागरिकता अधिनियम 1955 में लागू किया गया था। वर्तमान में अभी तक कितने नागरिकता अधिनियम में संशोधन किए जा चुके हैं? तो अब अभी तक वर्तमान में 9 बार इसमें संशोधन किए जा चुके हैं और वर्तमान में नागरिकता अधिनियम 2015 चालू है। नेक्स्ट, भारत में लोगों को नागरिकता प्रदान है, तो भारत में एकल नागरिकता प्रदान। भारत में नागरिकता का अर्जन कितनी शर्तों पर दिया गया है? तो भारत में 5 शर्तें यदि कोई व्यक्ति पूरी करता है तो उसको भारतीय नागरिकता प्राप्त हो जाती है। वह है जन्म से, वंश के आधार पर, पंजीकरण द्वारा, प्राकृतिक रूप से और क्षेत्र समाविष्टि के द्वारा। कोई भी क्षेत्र जो अनुच्छेद 2 के तहत शामिल होगा उसको नागरिकता दी जाएगी। माता पिता की नागरिकता के आधार पर विदेश में जन्मे बच्चे किस प्रावधान के अंतर्गत नागरिकता प्राप्त करते हैं? तो यह नागरिकता संशोधन अधिनियम 1992 के अंतर्गत। नेक्स्ट, एकल नागरिकता का प्रावधान किस देश के संविधान से लिया गया है? तो यह इंग्लैंड यानी कि ब्रिटेन के संविधान से। काफी इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है। नेक्स्ट, भाग 3 उल्लेख करता है मूल अधिकारों का, जिस अनुच्छेद 14 से 18 समता के अधिकार का उल्लेख करता है। अब बात करते हैं अनुच्छेद 14 की, तो अनुच्छेद 14 में उल्लेख है विधि के समक्ष समानता का। देखिए, इसका अर्थ है कि राज्य सभी नागरिकों, सभी व्यक्तियों के लिए एक समान कानून बनाएगा। यहाँ शब्द आया है सभी व्यक्तियों के लिए, और सभी व्यक्तियों से अभिप्राय है कि भारत के नागरिक और विदेशी नागरिक दोनों को ध्यान में रखकर कानून बनाएगा। किसी ऊंच नीच का ध्यान नहीं रखेगा, बड़े छोटे अमीर गरीब का ध्यान इसमें नहीं रखा जाएगा। कानून बनेगा एक समान बनेगा और हर व्यक्ति के लिए कानून बनाया जाएगा समानता के आधार पर। नेक्स्ट, अनुच्छेद 15 धर्म, नस्ल, जाति, लिंग और जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव का ये निषेध करता है। देखिए, ये अनुच्छेद केवल धर्म, नस्ल, जाति, लिंग और जन्म स्थान के आधार पर यदि कोई भेदभाव करता है तो उसका ये निषेध करता है।
किसी भी व्यक्ति को इन आधारों पर हम सार्वजनिक स्थलों पर, मनोरंजन के स्थानों पर, तालाब पर या कुओं पर या अन्य कोई भी सार्वजनिक जो चीजें हैं उनसे रोक टोक नहीं सकते। यहाँ शब्द आया है केवल, ये याद रखने की चीज है कि केवल इन आधारों पर हम किसी व्यक्ति को नहीं रोक सकते, अन्य कोई भी आधार हो सकते हैं रोकने टोकने के। नेक्स्ट, अनुच्छेद 17 में उल्लेख हुआ है अस्पृश्यता के अंत का। देखिए, ये अनुच्छेद अस्पृश्यता को समाप्त करने की व्यवस्था और किसी भी रूप में इसका आचरण करने का निषेध करता है। जैसा कि हमें पता है कि हमारे इतिहास में अस्पृश्यता यानी कि छुआछूत एक कलंक है जो प्राचीन काल से चला आ रहा है। इसे समाप्त करने के लिए अनुच्छेद 17 की व्यवस्था की है हमारे मूल अधिकारों में और हमारे अनुच्छेद में। नेक्स्ट, उपाधियों का अंत अनुच्छेद 18 में उल्लेखित है। ये अनुच्छेद उपाधियों के अंत का प्रावधान करता है। इसमें अपवाद है कि ये प्रावधान करता है कि राज्य सेना और विद्या संबंधी सम्मान के सिवाय कोई उपाधि नहीं देगी, यानी कि जो सेना को जो उपाधि दी जाती है उसकी छूट है, एजुकेशन से संबंधित जो भी उपाधियां दी जाती है उनकी भी इसमें छूट दी गई है। भारत का नागरिक विदेश से कोई उपाधि नहीं लेगा, ये भी प्रावधान किया गया है। देखिए, 1950 में जो हमारे राष्ट्रीय जो सम्मान है उनको लेकर उच्चतम न्यायालय ने एक प्रावधान किया है कि ये उपाधियां नहीं है अपितु एक सम्मान है। राष्ट्रीय सम्मान कौन कौन से हैं? पद्मश्री, पद्म विभूषण और पद्म भूषण, ये राष्ट्रीय सम्मान। नेक्स्ट, किस अधिनियम के तहत छुआछूत यानी अस्पृश्यता को दंडनीय अपराध घोषित किया है? तो यह है जन अधिकार सुरक्षा अधिनियम 1955। नेक्स्ट, पहला संविधान संशोधन कब किया गया? तो यह है 1951 में पहला संविधान संशोधन किया गया था। नेक्स्ट, भारतीय संविधान का मैग्ना कार्टा किसे कहा गया? तो यह है भाग 3 को। नेक्स्ट, राष्ट्रीय पुरस्कारों की स्थापना कब की गई? तो यह 1954 में इसकी स्थापना की गई थी। नेक्स्ट, राष्ट्रीय पुरस्कारों को किस सरकार के द्वारा बंद किया गया था? तो यह जनता सरकार यानी कि मोरारजी देसाई की सरकार द्वारा बंद किया गया था और इंदिरा गांधी ने इसको पुनः शुरू किया था जो वर्तमान में चालू है। अब बात करेंगे अनुच्छेद 19 से 22 का, जो स्वतंत्रता के अधिकारों का उल्लेख करता है। अनुच्छेद 19 में स्वतंत्रता के अधिकार का हमें उल्लेख मिलता है। आरंभ में इसमें 7 हमें अधिकार दिए गए थे, बाद में एक अधिकार को यानी कि संपत्ति के अधिकार को हटा दिया गया है। अब इसमें 6 अधिकार भारतीय नागरिकों को प्राप्त है। तो कौन कौन से हैं? अनुच्छेद 19A जो अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता प्रदान करता है कि कोई भी व्यक्ति अभिव्यक्ति को स्वतंत्र रूप से व्यक्त कर सकता है बिना किसी रोक टोक के। नेक्स्ट 19B शांतिपूर्वक सम्मेलन का ये अधिकार देता है।
19C देता है संघ या सहकारी समितियां बनाने का, कि कोई भी व्यक्ति या व्यक्तियों का समूह अपने विकास के लिए सहकारी समितियां या संघ बना सकता है। नेक्स्ट 19D Bharat के राज्य क्षेत्र में संचरण का अधिकार देता है, यानी कि घूमने फिरने का अधिकार हमें मिला है अनुच्छेद 19D के तहत। 19E Bharat के किसी भी क्षेत्र में निवास करने का हमें अधिकार देता है। अपवाद है जम्मू कश्मीर राज्य और जनजातीय क्षेत्र। नेक्स्ट 19G कोई भी व्यवसाय चलाने का, यानी कि अपने जीवन यापन के लिए भारतीय नागरिक को अधिकार दिया है किसी भी व्यवसाय को अपनाने का। नेक्स्ट अनुच्छेद 20, इसमें उल्लेख हुआ अपराध के लिए दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण। ये अनुच्छेद किसी भी दोषी करार व्यक्ति, चाहे वो नागरिक हो, विदेशी हो, कंपनी हो, के विरुद्ध मनमाने या अतिरिक्त दंड से संरक्षण प्रदान करता है। यानी कोई भी दोषी व्यक्ति है उसके भी अधिकारों की रक्षा यह अनुच्छेद करता है। उस पर अतिरिक्त दंड नहीं थोप सकते, मनमाना उस पर अत्याचार नहीं कर सकते, ये व्यवस्था करता है। देखिए, एक व्यक्ति को स्वयं के विरुद्ध साक्षी यानी कि गवाह नहीं बना सकते। एक ही अपराध के लिए दोहरा दंड नहीं दिया जा सकता, यानी कि एक अपराध किया है तो एक बार ही उसको सजा दी जाएगी, ना कि बार बार दी जाएगी। नेक्स्ट अनुच्छेद 21, इसमें प्राण और दैहिक स्वतंत्रता के अधिकार का उल्लेख हुआ है। ये अनुच्छेद किसी व्यक्ति के प्राण और दैहिक स्वतंत्रता की रक्षा करता है और ये व्यवस्था करता है कि विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया से ही वंचित किया जाए, यानी कि किसी भी व्यक्ति के प्राण और दैहिक स्वतंत्रता की ये गारंटी लेता है। और यदि किसी व्यक्ति को मृत्यु दंड दिया गया है तो उसमें क्या होगा, उसके प्राणों का हनन होगा, तो वो विधि के द्वारा ही किया जाए, इसकी ये व्यवस्था करता है अनुच्छेद 21। नेक्स्ट, किस संविधान संशोधन के तहत संपत्ति के अधिकार को मूल अधिकारों की सूची से हटाया गया है? तो यह है 44वें संविधान संशोधन 1978 के तहत। नेक्स्ट, संपत्ति के अधिकार को किस अनुच्छेद में शामिल किया गया है? तो यह अनुच्छेद 300A में, जो कानूनी अधिकार। नेक्स्ट, किस संविधान संशोधन के अंतर्गत 4 से 14 वर्ष के बच्चों के लिए निःशुल्क शिक्षा का प्रावधान किया गया है? तो ये 86वें संविधान संशोधन 2002 के अंतर्गत प्रावधान किया गया है। नेक्स्ट, निःशुल्क व अनिवार्य शिक्षा का अधिकार अधिनियम किस वर्ष लागू किया गया है? तो ये वर्ष 2009 में लागू किया गया है। नेक्स्ट, राष्ट्रीय आपात अनुच्छेद 352 के तहत किन मूल अधिकारों को निलंबन नहीं किया जा सकता? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो अनुच्छेद 20 और 21 का निलंबन नहीं किया जा सकता है। नेक्स्ट, आपातकाल के दौरान मूल अधिकारों के स्थगन की व्यवस्था किस देश के संविधान से ली गई है? तो यह है जर्मनी के वाइमर संविधान से। नेक्स्ट, अनुच्छेद 23 मानव दुर्व्यापार बलात्कार का ये निषेध करता है। देखिए, अनुच्छेद मानव दुर्व्यापार, बलात्कार यानी बंधुआ मजदूरी, बेगारी का निषेध करता है कि यह अधिकार नागरिक और विदेशी दोनों पर लागू है।
यानी कि किसी भी व्यक्ति का हम खरीद फरोख्त नहीं कर सकते, उसे बंधुआ मजदूरी नहीं करा सकते, बेगारी नहीं करा सकते, मुफ्त में उसे मजदूरी नहीं करा सकते। ये अनुच्छेद 23 कहता है। नेक्स्ट अनुच्छेद 24 कारखानों आदि में बच्चों के नियोजन का निषेध करना। नेक्स्ट अनुच्छेद 32 में संवैधानिक उपचारों के अधिकार का उल्लेख मिलता है। देखिए ये अनुच्छेद मूल अधिकारों की पूर्ण व्यवस्था करता है और संरक्षण प्रदान, ये हमारे मूल अधिकारों के संरक्षण प्रदान करता है। ये अनुच्छेद उच्चतम न्यायालय में आवेदन करने का अधिकार देता है। यदि हमारे मौलिक अधिकारों का हनन होता है तो उच्चतम न्यायालय में हम जाके अपील कर सकते हैं। यह अनुच्छेद 32 कहता है। उच्चतम न्यायालय को रिट जारी करने की शक्ति भी ये प्रदान करता है मौलिक अधिकारों की रक्षा के। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किस अधिकार या अनुच्छेद को संविधान की आत्मा कहा गया है? तो यह है अनुच्छेद 32 संवैधानिक उपचारों के अधिकार को। भाग नंबर 4 में उल्लेख हुआ है नीति निर्देशक तत्वों का, जिसका उल्लेख है अनुच्छेद 36 से 51 के बीच में। अनुच्छेद 39A क्या कहता है? गरीबों को मुफ्त कानूनी सहायता प्रदान करने का। देखिए जैसा कि हमें विदित है कि हमारे देश में गरीबों की संख्या काफ़ी अधिक है। यदि उनको कानूनी सहायता लेनी है तो अनुच्छेद 39A के तहत उन्हें कानूनी सहायता दी जाए ताकि उनको भी उचित न्याय मिल सके। एग्जाम में कई बार पूछा गया है। अनुच्छेद 40 ग्राम पंचायतों के गठन की व्यवस्था करता है, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट अनुच्छेद है। अनुच्छेद 45 6 से 14 वर्ष के बच्चों के लिए निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान करता है। देखिए यही व्यवस्था हमने मौलिक अधिकार में पढ़ी थी और यही व्यवस्था नीति निर्देशक तत्वों में। देखिए मौलिक अधिकारों और नीति निर्देशक तत्वों में एक मोटा जो अंतर है वो ये है कि इसको कानून के तहत लागू नहीं किया जा सकता। अनुच्छेद 49 राष्ट्रीय महत्व के स्मारकों, स्थलों और वस्तुओं का संरक्षण ये प्रदान करता है। जितने भी राष्ट्रीय महत्व के जो स्मारक हैं, स्थल हैं, उनके संरक्षण 49 के अंतर्गत किया गया है। किस संविधान संशोधन के तहत पंचायती राज संस्थाओं को संवैधानिक दर्जा दिया गया है? तो ये 73वें संविधान संशोधन 1992 के अंतर्गत। नेक्स्ट, भारत के किस राज्य में सबसे पहले पंचायती राज व्यवस्था शुरू की गई है? तो यह राजस्थान राज्य के नागौर जिले में 2 अक्टूबर 1959 को। नेक्स्ट, नीति निर्देशक तत्व किस देश के संविधान से लिए गए हैं? तो ये लिए गए हैं आयरलैंड के संविधान से। नेक्स्ट, भाग 4 के उल्लेख मिलता है मौलिक कर्तव्यों का, जो अनुच्छेद 51 क में उल्लेख। जिस तरह हमारे देश के नागरिकों को मौलिक अधिकार दिए गए हैं, उसी तरह मौलिक कर्तव्य भी दिए गए हैं। इसका वर्णन मिलता है। आरंभ में 10 मौलिक कर्तव्य दिए गए थे, जिसको बढ़ा के अब 11 कर दिए गए। इससे जुड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख लेते हैं। किस समिति की सिफारिश पर मौलिक कर्तव्य लागू किए गए हैं? तो यह है स्वर्ण सिंह समिति। नेक्स्ट, मौलिक कर्तव्य किस संविधान संशोधन द्वारा संविधान में जोड़े गए हैं? तो ये जोड़े गए हैं 42वें संविधान संशोधन 1976 के अंतर्गत। नेक्स्ट, आरंभ में कितने मौलिक कर्तव्य थे? तो आरंभ में 10 मौलिक कर्तव्य थे। वर्तमान में मौलिक कर्तव्यों की संख्या कितनी है? तो वो है 11।
नेक्स्ट, 11वां मौलिक कर्तव्य किस संविधान संशोधन द्वारा संविधान में जोड़ा गया है? तो ये 86वें संविधान संशोधन 2002 के अंतर्गत जोड़ा गया है। तो ये थे मोस्ट इंपॉर्टेंट अनुच्छेद और उससे जुड़े 50 प्लस मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज मुझे जरूर बताइए और जितना हो सके अपने चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर जरूर करिए। नेक्स्ट पार्ट में अनुच्छेद से जुड़ा जल्दी लेके आने वाला हूँ। तब तक के लिए thank you दोस्तों।